आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं निफ्टी बैंक निफ्टी कल 17 मार्च यानी कि शुक्रवार को किस साइड मोमेंटम कर सकता है, कौन से लेवल पर हम प्रॉफिटेबल ट्रेड ले सकते हैं, उसके पीछे का लॉजिक क्या है, टारगेट इंटरेस्ट स्टॉप लॉस सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। साथ में ऑप्शन चेन एनालिसिस भी करेंगे ताकि निफ्टी बैंक निफ्टी के क्रूशियल लेवल हमको पता लग जाए कल के लिए। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखना ताकि काफ़ी कुछ आपको नया सीखने को मिले। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। लास्ट टाइम दोस्तों हमने डिस्कस किया था ये वाली जो डॉट डॉट वाली लाइन है ये रिटेस्ट वाली लाइन है, और ये जो फर्स्ट डायरेक्ट लाइन आपको जो दिख रही है अड़तीस हज़ार छः सौ पैंसठ का जो लेवल है ये हमारा पहला सपोर्ट यानी कि बाइंग एरिया है। और ये जो दूसरी लाइन है इसके बीच का जो रेंज है ये एक ट्रैप जोन है, इसके अंदर हम ट्रेड नहीं करेंगे, और दूसरा सपोर्ट फिर ये है। तो अगर आप दोस्तों ध्यान से देखोगे तो मार्केट ने कितने ज़बरदस्त तरीके से हमारे सपोर्ट रेजिस्टेंस को रेस्पेक्ट किया है। आज मार्केट ओपन हुई, ओपन होते ही हम पुट साइड गए, क्योंकि मैंने आपको क्लियरली कल बोला था कि पिछले दिन का लो टूटता है तो हम पुट साइड जाएंगे। कहाँ तक जाएंगे? हमारी जो पहली लाइन है यहाँ तक जाएंगे, क्योंकि ये जो गैप है, जो हिस्ट्री में जो गैप बचा था वो फिल हो जाएगा, और बिल्कुल फिल भी हुआ। हम पुट साइड गए। मैंने पेपर ट्रेड करने के लिए आपको एक स्टडी भी दिया था TELEGRAM पे, जिसमें हमको तकरीबन सौ पॉइंट का प्रॉफिट मिला सुबह सुबह। उसके बाद दोस्तों मैंने कुछ अपडेट नहीं दिया TELEGRAM पे, क्योंकि हमको प्रॉफिट बहुत अच्छा हो चुका था पेपर ट्रेड अप्लाई करने के लिए मैंने आपको जो स्टडी दी थी उसमें। और फिर दोस्तों मुझे फीवर भी था, और बहुत सारे लोग आपको सुबह सुबह बड़े बड़े ग्रुप वाले आपको कॉल साइड जाने के लिए बोले होंगे सुबह सुबह मार्केट खुलते ही, लेकिन मैं शायद मैं ही देखा होगा अपने जो पुट साइड गया था, क्योंकि हमारे पास लॉजिक था कि मार्केट में गैप है और वो गैप फिल होगा और हमारे सपोर्ट तक मार्केट जाएगी। ये मैंने आपको क्लियरली बोला भी था। और मुझे दोस्तों बुखार था, तबीयत पता नहीं कितने दिन डाउन और चलेगी, डाउन चल रही है भाई तबीयत, इस वजह से भी मैं अपडेट नहीं दे पाया। फिर फीवर था मुझे, और अब भी थोड़ी थोड़ी हरकत है भाई, इंजेक्शन लगा के लगवा के टैबलेट लेके तब मैं वीडियो बना रहा हूँ आप सबके लिए। और भाई अब भी अगर आप वीडियो को लाइक और कमेंट नहीं करोगे तो भाई आपको ना फिर देखो श्राप देने का मन करता है। <laughs> मतलब सपोर्ट करना भाई आपके हाथ में, मैं तो इंजेक्शन दवाई लेके भी आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। <laughs> और देखिए वीडियो भी हम कैसी बना रहे हैं, मतलब जो जो हम लाइन लगाते हैं कितना अच्छे से रेस्पेक्ट करती है मार्केट उसको। देखिए पहली लाइन को मार्केट ने रेस्पेक्ट किया, ऊपर गई हमारे सपोर्ट से। फिर जो डॉट डॉट वाली लाइन थी हमने बोला था ये रीटेस्ट लाइन है, यानी कि मार्केट ने इसको रीटेस्ट किया और फिर से नीचे आ गई और फिर से इसी किसी लाइन के आसपास क्लोजिंग दी है। तो चलिए दोस्तों कल का डिस्कस कर लेते हैं। एक चीज़ और मैंने आपको कल आज सुबह सुबह मैंने आपको एक चीज़ बोली थी सुबह के व्यू में मार्केट खुलने से पहले, देखिए मैंने क्या बोल रखा था, मार्केट अगर कल के लो को टूटते तो हम रीटेस्ट होते ही वापस बेयरिश हो सकते हैं, लेकिन आज मार्केट डाउन साइड गई तो रिकवरी भी कर सकती है, क्योंकि मार्केट कई दिन से लगातार गिरकर स्ट्रेच हो चुकी है। क्लियरली बोला था, आप जाके चेक कर सकते हो TELEGRAM पे मार्केट खुलने से पहले ही। इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। चलिए कल का डिस्कशन कर लेते हैं, मार्केट हम कैसे अप्रोच कर सकते हैं मार्केट को। क्लोजिंग आई है दोस्तों बैंक निफ्टी की उनतालीस हज़ार एक सौ बत्तीस के आसपास, ठीक है। जब तक उनतालीस हज़ार के ऊपर है तब तक हम थोड़े से बाइंग साइड ही रहेंगे दोस्तों, लेकिन लेवल हमारा क्या रहेगा वो हम आपको बता देते हैं। देखिए आसान करते हैं बिल्कुल। अगर आप दोस्तों ध्यान से देखोगे तो मार्केट यहाँ से गिरी थी, एक प्राइस एक्शन बनाया था, मार्केट गिरी थी, अब सेम टू सेम यही प्राइस एक्शन बन रहा है। किसी ने ध्यान दिया इसकी तरफ? अब हमारा जैसा यहाँ पे एनालिसिस था वैसा ही एनालिसिस हमारा यहाँ पे रहेगा। बाइंग और जो सपोर्ट लेवल है वो हमारे सेम टू सेम रहेंगे। अगर बैंक निफ्टी फ्लैट ओपन होती है, फ्लैट ओपन होने के बाद उनतालीस हज़ार दो सौ के ऊपर निकलती है, यानी कि जो ये प्राइस एक्शन बनाया मार्केट ने उनतालीस हज़ार दो सौ के ऊपर निकलती है, हल्का सा रिटेस्ट करते हो पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस रहेगा और उनतालीस हज़ार पाँच सौ छः सौ ये हमारे टारगेट हो जाएंगे। हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। ध्यान से सुनिएगा, उनतालीस हज़ार दो सौ के ऊपर टिकने देना दोस्तों मार्केट को। और कब? जब मार्केट फ्लैट ओपन हो, फ्लैट ओपन हुई उनतालीस हज़ार दो सौ के ऊपर निकली, हल्का सा प्राइस एक्शन बनाया, पहला टारगेट हमारा उनतालीस हज़ार पाँच सौ हो जाएगा, क्योंकि क्या है ये एक राउंड ले लो। चलो मैं इसको लाइन को लगा ही देता हूँ पाँच सौ पे, ये जो डॉट वाली लाइन है अभी यहाँ पे किसी काम की नहीं है, इधर पाँच सौ पे लगा देते हैं। ये लीजिए, पहला टारगेट दोस्तों हमारा उनतालीस हज़ार दो सौ से ऊपर निकलते ही पहला टारगेट हमारा उनतालीस हज़ार पाँच सौ हो जाएगा, दूसरा टारगेट हमारा उनतालीस हज़ार छः सौ पचास सात सौ हो जाएगा। ठीक है, सेलिंग एरिया दोस्तों जो फ्रेश सेलिंग एरिया वो ये है, जो लाल वाला बॉक्स है मैंने लगा रखा है, मार्क आप कर सकते हो अपने चार्ट में, जो कि उनतालीस हज़ार छः सौ बाईस से लेके सात सौ के बीच में। पुट साइड कब जाएंगे दोस्तों, ध्यान से सुनिएगा। आपने जैसे यहाँ पे एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ किया था वैसे ही ट्रेंड लाइन हमको यहाँ पे ड्रॉ करना है। सिंपल सी चीज़ है। फ्लैट ओपन हुई, उनतालीस हज़ार के नीचे निकली, हल्का सा प्राइस एक्शन बनाए, फिर से हमारे इस जोन में आ सकती है। पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के अड़तीस हज़ार सात सौ के टारगेट के लिए हम पुट साइड प्लानिंग करेंगे उनतालीस हज़ार के नीचे टिकने पर। उन खासकर उनतालीस हज़ार नौ सौ पचास के नीचे अगर निकलती है तो हमको सीधे सीधे अड़तीस हज़ार सॉरी अड़तीस हज़ार नौ सौ पचास के नीचे निकलती है उनतालीस हज़ार को टूटने के बाद, तो हमारा पहला टारगेट अड़तीस हज़ार छः सौ पचास का हो जाएगा। पुट साइड हम प्लानिंग कर सकते हैं, ठीक है। और गैप अप गैप डाउन में दोस्तों क्या करेंगे, ध्यान से सुनिएगा। मान लीजिए गैप अप ओपन होती है उनतालीस हज़ार पाँच सौ के ऊपर ऊपर, ठीक है, इसके ऊपर अगर गैप अप ओपन होती है तो हम नोटिस वाली स्ट्रेटजी भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन हम थोड़ा सा वेट करेंगे कब मार्केट हमारे यहाँ इस, इस एरिया में आए जहाँ पे मार्केट ने आज क्लोजिंग दिया, यहाँ पे आके कोई पॉजिटिव कैंडल बनाए तो हम रिकवरी फिर से प्लान करेंगे उस कैंडल का लो स्टॉप लॉस डाल के हाई ब्रेक होते ही पंद्रह मिनट की कैंडल या पाँच मिनट की कैंडल एक पॉजिटिव कैंडल बनने का हम इंतजार करेंगे, ठीक है। अब बात आती है दोस्तों गैप अप ओपन होने के बाद अगर ऊपर ही जाना शुरू करती है तो क्या करेंगे। जब तक दोस्तों गैप अप ओपन हुई अपने आप को अगर मार्केट इधर होल्ड कर रही है और उनतालीस हज़ार छः सौ पचास साठ के ऊपर निकलना शुरू कर देती है होल्ड करके, तो ही हम कॉल साइड जाएंगे। कहाँ के टारगेट के लिए, जहाँ पे दो सौ दिन का मूविंग एवरेज यानी कि चालीस हज़ार के टारगेट के लिए। लेकिन उसके लिए दोस्तों अपने आप को होल्ड करना चाहिए। मार्केट जब होल्ड करेगी तभी हम कॉल साइड प्लानिंग करेंगे अगर गैप अप ओपन होती है तो, वरना हम थोड़ा सा वेट जरूर करेंगे, गैप अप के बाद थोड़ा सा नीचे आए और फिर से रिकवरी करे तो हमारे लिए बेस्ट ट्रेड मिलेगा और हमारे पास स्पेस भी थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा। अगर गैप डाउन ओपन होती तो क्या करेंगे दोस्तों, देखिए गैप डाउन ओपन उनतालीस हज़ार के आसपास होती है, फिर उनतालीस हज़ार के नीचे गैप डाउन ओपन होती है तो हम दिन पंद्रह मिनट की एक नेगेटिव कैंडल को मार्क करेंगे, हाई हमारा स्टॉप लॉस रहेगा, वहीं हमारा पहला टारगेट ये हो जाएगा। और अगर ये भी लेवल अगर टूट जाता है अड़तीस हज़ार पाँच सौ इक्कीस का, तो फिर हमारा टारगेट अड़तीस हज़ार का हो जाएगा। हम पुट साइड ही प्लानिंग करेंगे, यानी कि गैप अप और गैप डाउन में दोस्तों आपको इंतजार करना होगा, प्रॉपर प्राइस एक्शन किधर बन रहा है उसी साइड हम जाने की कोशिश करेंगे। चलिए दोस्तों निफ्टी देख लेते हैं। और कुछ भी अगर दोस्तों डेटा अपडेट होता है तो मैं आपको कुछ पीसीआर डेटा अपडेट होता है तो मैं आपको TELEGRAM पे बता दूंगा। आप TELEGRAM चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, ये हमारा TELEGRAM चैनल है ओरिजिनल। यहाँ पे मैं बाइंग सेलिंग एरिया सुबह का व्यू पोस्ट किया था, ये हमारी स्टडी थी। अगर आप ध्यान से देखोगे तो स्टडी ने हमको बहुत अच्छा प्रॉफिट दिया आज। और फिर उसके बाद दोस्तों मैंने अपडेट नहीं दिया क्योंकि मैं थोड़ा सा फीवर था, मुझे थोड़ी सी दिक्कत थी। ये दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको इस TELEGRAM का लिंक मिल जाएगा, नहीं तो कमेंट में मैं पिन कर दूंगा। अगर आप सर्च करोगे तो इस लोगों से, इस नाम से आपको बहुत सारे फ्रॉड चैनल मिल जाएंगे, लेकिन ओरिजिनल चैनल की पहचान ये है कि हर पोस्टर पर आपको सैंतालीस हज़ार, अड़तालीस हज़ार, पचास हज़ार व्यूज़ मिलेंगे, यानी कि एक्टिव मेंबर हैं। बहुत सारे लोगों के ना ऐसे हैं भाई, मेरे नाम से ना किसी को पैसा मत देना, ना मेरा कोई व्हाट्सअप ग्रुप है, ना मेरा कोई पेड ग्रुप है, ना मैं कोई कॉल टिप्स एडवाइस देता हूँ, ना ही मेरा कोई कॉलिंग नंबर है, ना ही मेरा कोई ईयरली मंथली वीकली प्लान है। ये ओरिजिनल चैनल है, कोर्स के रिगार्डिंग आपको ये पिन कर रखा है मैसेज, इसमें आप जाके इस चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा, नहीं तो कमेंट में पिन करूंगा, और केवल वहीं से आप ओरिजिनल चैनल में जा सकते हो, वरना इस लोगों से इस नाम से आपको बहुत सारे फ्रॉड चैनल मिलेंगे। और जो आपको ये स्टडी दिख रही है इस चैनल पर सारी की सारी पेपर ट्रेड करने के लिए, अगर चैनल ज्वाइन करो तो केवल सीखने के लिए आना भाई, कॉल टिप्स के लिए मत आना, कॉल टिप्स नहीं देता हूँ मैं। और मेरे नाम से भाई किसी को पैसे मत देना, हर वीडियो में बोलता हूँ, अगर फिर भी कोई लुटता है तो भाई मैं अब क्या कर सकता हूँ। चलिए दोस्तों निफ्टी को देख लेते हैं। निफ्टी का भी हमारा सिंपल एनालिसिस रहेगा, जब तक सत्रह हज़ार के ऊपर है हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। देखिए अगर निफ्टी फ्लैट ओपन होती है, पहले तो हम इस ट्रेंड लाइन को डिलीट कर देते हैं क्योंकि अब हमारे काम की नहीं है ये, जो हमारा काम था इसका वो ले लिया हमने। और बिल्कुल देखिए ट्रेंड लाइन निफ्टी में भी हमारी इस ट्रेंड लाइन ने रिस्पेक्ट किया है, हमने कल ही लगाई थी और यहाँ तक आ सकती है मार्केट, गैप डाउन भी ओपन होती तब भी, और आई भी, और अच्छा खासा प्रॉफिट भी किया होगा जिसने एनालिसिस को फॉलो किया होगा। अब देखिए अगर दोस्तों फ्लैट ओपन होती है निफ्टी सत्रह हज़ार तीस चालीस के ऊपर निकलना शुरू करती है, जहां पे आज अगर आप देखोगे तो ये एक ट्रायंगल पैटर्न मार्केट ने बना दिया है निफ्टी ने। अगर मैं प्रॉपर मार्क करूँ तो ये देखिए, अगर दोस्तों इसके बीच में ओपन होती है सत्रह हज़ार चालीस पचास के ऊपर निकलती है तो पहला टारगेट हमारा सत्रह हज़ार सौ एक सौ बीस ये हो जाएगा। बीस तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के हम कॉल साइड प्लानिंग कर सकते हैं। अगर दोस्तों इसके नीचे निकलना शुरू करती है, ट्रेंड लाइन को ब्रेक डाउन करती है, जो कि सत्रह हज़ार या फिर सोलह हज़ार आठ सौ अस्सी, नौ सौ अस्सी का लेवल है, फ्लैट ओपन हुई, इसके नीचे आना शुरू हुई, पहला टारगेट हमारा सत्रह हज़ार, सॉरी, सोलह हज़ार नौ सौ हो जाएगा। हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं बीस तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के। अगर गैप डाउन ओपन होती है, मान लीजिए इस किसी रेंज में गैप डाउन ओपन होती है और गैप डाउन ओपन होने के बाद सोलह हज़ार आठ अस्सी के लेवल को ब्रेक करती है डाउन साइड, यानी कि ये वाला एरिया, ये एक बाइंग एरिया है दोस्तों, फ्रेश बाइंग एरिया बना है ये वाला, जो कि सोलह हज़ार में एग्जैक्ट लेवल आपको बता देता हूँ, एग्जैक्ट लेवल है सोलह हज़ार आठ सौ अस्सी से लेके आठ सौ साठ तक। ये फ्रेश बाइंग एरिया है, गैप डाउन ओपन होती है इस रेंज में और इसको जब इस लो को ब्रेक कर देती है तो बीस तीस पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के सौ पॉइंट के टारगेट के लिए हम पुट साइड प्लानिंग कर सकते हैं, लेकिन वो गैप डाउन की बात है। अगर दोस्तों गैप अप ओपन होती है इस रेंज में तो वेट करेंगे, कभी इस हमारी जहाँ पे आज क्लोजिंग आई है यहाँ पे आए कोई पॉजिटिव कैंडल बनाए तो वापस से हम रिकवरी प्लान करेंगे। और अगर गैप डाउन ओपन होती है तो पहली पंद्रह मिनट की कैंडल को हम मार्क करेंगे, अगर पॉजिटिव कैंडल बनती है तो रिकवरी प्लान करेंगे, नेगेटिव कैंडल बनती है तो हम पुट साइड प्लान करेंगे दिन का हाई स्टॉप लॉस डाल के। निफ्टी का दोस्तों सिंपल सा एनालिसिस था, ऑप्शन चैन अभी कुछ बना नहीं होगा। ऑप्शन चैन में बड़े टारगेट आपको निफ्टी में तब मिलेंगे जब निफ्टी सत्रह हज़ार एक सौ, सत्रह हज़ार दो सौ के ऊपर निकलेगी, यानी कि दो सौ दिन का मूविंग एवरेज भी ब्रेक हो जाएगा। अगर मार्केट कल बहुत बड़ा गैप ओपन होकर इस लेवल को ब्रेक करती है तो भाई बस क्या ही कहने, फिर तो बहुत बड़े टारगेट हमको देखने को मिल सकते हैं, यहाँ तक देखने को सत्रह हज़ार पाँच सौ तक जा सकती है फिर। बाकी मैं लाइव आपको अगर कुछ चेंज होता है और मेरी तबीयत ठीक रही तो भाई आपको ज़रूर अपडेट करूंगा, टेलीग्राम पे स्टडी भी पोस्ट कर दूंगा अगर तबीयत ठीक रही तो। आप सपोर्ट कीजिए भाई, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, मुझे बहुत अच्छा लगता है आप सबके कमेंट पढ़ के। ऑप्शन चैन अगर दोस्तों दिखाऊं, तेईस मार्च दो हज़ार तेईस नई एक्सपायरी शुरू हो रही तो इतना कुछ खास मिलेगा नहीं क्योंकि ओपन इंटरेस्ट कम बनते हैं, नई एक्सपायरी शुरू हो रही, कल कम प्रीमियम भी थोड़े से कम बढ़ेंगे, इसलिए भाई थोड़ा सा ध्यान रखना, कम क्वांटिटी में काम करना। सत्रह हज़ार का लेवल इंपॉर्टेंट सपोर्ट है और इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस है, कांटे की टक्कर चल रही है भाई, बिल्कुल कांटे की टक्कर। सत्रह हज़ार के नीचे निकलती है तो नौ सौ तक के टारगेट मिल सकते हैं, ऊपर निकलती है तो सौ तक के टारगेट मिल सकते हैं। ये लोग ट्रैप हो जाएंगे दोनों साइड से, अगर नीचे जाती है तो ये लोग ट्रैप हो जाएंगे, ऊपर जाती है तो ये लोग ट्रैप हो जाएंगे, यानी कि कवरिंग आ सकती है, सौ सौ पॉइंट आपको नीचे ऊपर खिसकती मिल सकती है। यानी कि सत्रह हज़ार का लेवल इंपॉर्टेंट लेवल है भाई, इसके नीचे टिकना शुरू हो जाए तो सौ पॉइंट नीचे, ऊपर टिकना शुरू हो जाए तो सौ पॉइंट ऊपर मिल सकते हैं। और बैंक निफ्टी में तो भाई एक मिनट रुकिए, तेईस मार्च कर लेते हैं। बैंक निफ्टी में उनतालीस हज़ार का लेवल इंपॉर्टेंट लेवल है, इसके नीचे निकलती है तो हमको थोड़े से तीन सौ चार सौ पॉइंट नीचे खिसकती मिल, मिल सकती है, और इसके ऊपर रहती है जब तक दो सौ के ऊपर निकलती है तो फिर हमको पाँच सौ के भी टारगेट देखने को मिल सकते हैं। बाकी ऑप्शन चैन में अभी कुछ खास इसलिए नहीं मिलेगा क्योंकि नई एक्सपायरी शुरू हो रही है। तो दोस्तों कैसी लगी आपको वीडियो, लाइक और कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आप इस चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में घंटी के निशान को जरूर दबाना ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचता रहे। अपना कीमती समय निकाल कर वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी, जय हिंद।